Hello friends, welcome to Rasoi Ghar. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे लहसुन के टेस्ट वाली चटपटी तीखी बेसन की पपड़ी। ये पपड़ी महीने भर तक ख़राब नहीं होती है, हम इसे स्टोर करके रख भी सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी बेसन लिया है। तो बेसन को मैंने पहले से ही छान के रखा हुआ है। तो एक बर्तन में हम बेसन को डाल देते हैं और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर लें। मैं डेढ़ चम्मच नमक ले रही हूँ इसमें। साथ ही हम इसमें डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो यदि आप थोड़ा सा फीका टेस्ट पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्च की मात्रा कम कर दें। वैसे इस पपड़ी में थोड़ा तीखा टेस्ट अच्छा लगता है। और आधी चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। एक चम्मच मैंने ली है अजवाइन। तो अजवाइन को इस तरह से हाथों से क्रश करते हुए बेसन में मिला देंगे। और एक चम्मच मैंने ली है सूखी हुई मेथी, आप कसूरी मेथी भी ले सकते हैं। दस से बारह कलियाँ लहसुन की, जिसे मैंने पेस्ट बना रखा है, ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। एक पिंच हींग इसमें डालेंगे तो हींग से पपड़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और अब हम इसमें मोहन के लिए तेल डालेंगे। तो तेल हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, करीब दो छोटे चम्मच में इसमें तेल ऐड कर रही हूँ। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे हाथों से। और अब हम इसका डो लगा के तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका डो लगा लेंगे। तो पानी पहले हम कम ही डालेंगे क्योंकि बेसन जो है बहुत जल्दी से गीला हो जाता है। तो हमें इसका सख्त डो लगा के तैयार करना है, जिस तरह से हम पूड़ी का डो लगा के तैयार करते हैं। तो यहाँ मैंने इसका डो बना के तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे कवर करके दस मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट करने के लिए, ताकि बेसन हमारे अच्छे से सेट हो जाए। तो दस मिनट बाद हम एक बार इसे फिर से अच्छे से चिकना कर लेते हैं। तो अब हम इसकी लोइयाँ बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके तीन पेड़े बना के तैयार करे हैं इस तरह से।
तो अब हम इसे बेलेंगे। तो थोड़ा सा हम तेल लगा के स्टैंड को चिकना कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे चकले पे भी बेल सकते हैं। तो इसे हमें थोड़ा सा रोटी से मोटा रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं, थोड़ी सी मोटी रोटी होती है, उस तरह से हम इसे बना के तैयार कर लेंगे। तो अब हम इसे काटेंगे। तो आपके पास कोई कटर हो तो उससे भी काट सकते हैं, या इस तरह से आप कोई रूह अफ़ज़ा का ढक्कन ले लें, या फिर आप छोटी गोल कटोरी ले लें, उससे भी आप इसे आसानी से काट सकते हैं। तो सबको मैंने इस तरह से काट लिया है। अब हम इस तरह से निकाल देंगे इनको। तो फ्रेंड्स, ये पपड़ियाँ खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे शाम की चाय के साथ एंजॉय करें, या फिर आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो भी इसे ले जा सकते हैं, क्योंकि ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होती है। हल्की फुल्की भूख में आप इसे खाएं। तो सारी पपड़ियाँ हम इस तरह से निकाल लेंगे और ये जो आटा बचा है वापस हम दूसरे पेड़े में इसको ऐड कर देंगे। तो यहाँ मैंने इनकी साइज़ थोड़ी छोटी रखी है, आप चाहें तो इसे थोड़ा बड़े कटर से भी काट सकते हैं। तो इसी तरह से हम सारी पपड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक तरफ मैंने तेल भी गरम करने के लिए रख दिया था, तेल भी हमारा गरम हो चुका है। तो अब एक एक पपड़ियाँ डाल के हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो एक बार जितनी आए आप उतनी डाल दें ताकि ये आसानी से फ्राई हो सके। तो तेल गरम होने पे आप गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और इस इस तरह से इन्हें पलटाते हुए अच्छे से फ्राई कर लें। तो इसमें से ज़रूरी नहीं है कि सब सभी पपड़ियाँ आपकी फूलेगी, कुछ पपड़ियाँ फूल सकती है और कुछ नहीं फूलेगी। तो अच्छा सा इनका कलर आने देते हैं हम, अच्छे से फ्राई होने देते हैं इन्हें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो इस तरह से सारा तेल निकालते हुए हम इसे एक प्लेट में रखते जाएंगे साइड में।
तो इसी तरह से सारी पपड़ियों को हम फ्राई कर लेंगे। तो और भी पपड़ियाँ मैं इसमें डाल देती हूँ। तो इन्हें भी निकाल लेते हैं हम। तो आप एक बार इस तर, इस तरह से एक बार मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो सारी पपड़ियाँ फ्राई कर ली है मैंने, बहुत ही अच्छी और खस्ता पपड़ियाँ बनी है हमारी। तो।